Coming like a Hellcat.
एपिसोड की स्टार्टिंग वहीं से होती है जहां टेन टेन को स्पिरिट ने पकड़ लिया था। तभी चुईचन स्पिरिट पर अपनी पावर का यूज करता है, जिसके कारण टेन टेन नीचे गिरने लगती है। लेकिन चुईचन अपनी पावर का यूज करके उसे भी बचा लेता है और कहता है क्या आप ठीक है मास्टर? टेन टेन कहती है हाँ मैं ठीक हूँ। वहीं पेड़ की स्पिरिट भी बाहर निकल आती है। टेन टेन कहती है तुम यहाँ लोगों को परेशान क्यों कर रहे हो? वो कहता है क्योंकि मैं एक पेड़ हूँ और किसी को मेरी मेडिकल स्किल पर भरोसा नहीं और ना ही मुझे खेती के लिए जमीन दी जाती है। टेन टेन कहते हैं तुमने बस एक जमीन के लिए ऐसा किया, तुम तो बिल्कुल भी एक असली आदमी नहीं हो, क्योंकि एक असली आदमी कभी ऐसा नहीं करेगा। तभी उस पेड़ की स्पिरिट को गुस्सा आ जाता है और वो टेन टेन पर हमला करता है, लेकिन टेन टेन उसकी बेल को पकड़ लेती है। तभी चूचन चुपके से टेन टेन की मदद करता है, जिसकी वजह से वो स्पिरिट को बेल से पकड़ लेती है। तभी चूचन उसे कुछ देता है और कहता है ये दीमक है, इससे पेड़ काफी डरते हैं। तभी टेन टेन उसे डराने लगती है और उन दीमकों को वहाँ पे फेंक देती है। तभी वो पेड़ की स्पिरिट कहती है नहीं मुझे नुकसान मत पहुँचाओ। टेन टेन कहते हैं तो फिर तुम मेरे साथ चलो, और अगर तुम मेरे साथ नहीं आना चाहते तो तुम ही पछताओगे, क्योंकि मैं जहाँ तुम्हें ले जा रही हूँ वहाँ कोई एक दूसरे से भेदभाव नहीं करता और वहाँ के लोग मेडिकल स्किल की भी काफी तारीफ करते हैं, और ऊपर से मेरा काम होने के बाद मैं तुम्हें जाने दूंगी। तभी वो स्पिरिट कहते हैं क्या तुम मुझे सच में जाने दोगी? अब सीन हमें विलेज चीफ का दिखाया जाता है जो टेन टेन को थैंक यू कह रहे थे उनके विलेज को स्पिरिट से बचाने के लिए, लेकिन टेन टेन हाथों से इशारा करते हुए पैसे मांगती है, लेकिन विलेज चीफ उसे एक बैनर देता है जिसे ना चाहते हुए उसे लेना पड़ता है। अब सीन टेन टेन का दिखाया जाता है जो कि स्पिरिट से कहती है अब तुम जा सकते हो। तभी वो कहता है क्या तुम जिस जगह की बात कर रही हो मैं वहाँ पर डॉक्टर बन सकता हूँ? टेन टेन कहती है बिल्कुल, अगर तुम चाहो तो इसके बारे में सोच सकते हो, तब तक मैं अपना काम करके आती हूँ। तभी वो खाने के लिए कुछ खरीदने के लिए जाती है। तभी चुईचन को फ्लैशबैक आता है जहाँ वो टेन टेन जैसे दिखने वाली लड़की को ड्यूरियंस खाने के लिए दे रहा था, लेकिन वो कहती है मुझे ये पसंद नहीं, इसलिए प्रेजेंट में वो टेन टेन को ड्यूरियंस खाने के लिए देता है और कहता है क्या तुम्हें ये पसंद नहीं, लेकिन टेन टेन तो उसे खाने लगती है। तभी वो उसे कोरिएंडर डाल के देता है। तभी टेन टेन कहते हैं मुझे एक अच्छा स्टूडेंट मिल गया है जिसे पता है कि मुझे क्या पसंद है, अब मैं मुबे जेनरन को आराम से हरा सकती हूँ। तभी वो कहता है वो कौन है? टेन टेन कहते हैं वो मेरा सीनियर है और मेरे मास्टर हमेशा उससे की बातें करते रहते हैं। क्योंकि तुम मेरे पहले स्टूडेंट हो इसलिए तुम्हारा लाइफ टाइम मिशन है कि तुम अपने सीनियर को हराओ। तभी टेन टेन अपने घर पर आ जाती है और कहती है मास्टर मैं वापस आ गई और साथ में सौ साल पुराने पेड़ की स्पिरिट भी लेकर आई हूँ। तभी मास्टर चिल्लाते हुए कहते हैं मेरे स्टूडेंट तुम वापस आ गई, और उसकी तरफ भागने लगते हैं।
लेकिन वो तो चुई चैन के गले लग जाते हैं। तभी टेन टेन कहती है, मास्टर लगता है आपकी आंखें खराब हो गई है, आपका फेवरेट स्टूडेंट यहाँ पे है और वैसे भी वो मेरा नया स्टूडेंट है ना कि मोबाइल। तभी वो कहता है, मेरा नाम चुई चैन है, लेकिन फॉर्मेशन कोर में मेरा टाइटल मोबाइल है। ये सुनते ही टेन टेन के चारों ओर बिजली कड़कने लगती है और वो कहती है, मेरा स्टूडेंट मुंबई कैसे बन गया? और अपने मास्टर से कहती है, चुई चैन ने मुझसे झूठ बोला है, इसलिए इसे बाहर निकाल दो। तभी मुंबई कहता है, इसे दोष मत दीजिए, शायद मैं ही अच्छा नहीं हूँ, इसीलिए इसने मुझसे अपने असली नाम के बारे में नहीं पूछा। मास्टर कहते हैं, हाँ वैसे भी ये तुम्हारा सीनियर है। टेन टेन कहते हैं, मास्टर मैं आपके साथ अठारह सालों से हूँ, लेकिन ये तो आपको छोड़ के चला गया था, जिसके कारण आपको काफी रोना भी पड़ा था। मास्टर कहते हैं, तो क्या हुआ, अगर तुम भी मुझे सौ सालों के लिए छोड़ के चली जाओगी तो मैं तुम्हारे लिए भी दो आंसू बहाऊंगा, लेकिन उससे ज्यादा नहीं। और वैसे भी तुम मेरी परमिशन के बिना बाहर गई थी, इसलिए अब तुम्हें अपना कमरा अपने सीनियर को देना होगा। टेन टेन कहते हैं, क्या तो मैं कहाँ रहूंगी? मास्टर कहते हैं, तुम्हारे लिए मेरे पास एक जगह है, और मोबाइल को अपने साथ ड्रिंक करने के लिए ले जाते हैं। वहीं टेन टेन अपने नए कमरे में आ जाती है जो कि काफी गंदा था। चुई चैन, तुम काले दिल वाले स्वीट डम्पलिंग हो, मैं तुम्हें बता दूंगी कि बेहतर कौन है। अब सिन मास्टर और मोबाई का दिखाया जाता है जो दोनों ड्रिंक करते हुए बातें कर रहे थे, जहाँ पर मोबाई कहता है, आपको टेन टेन कहाँ से मिली? मास्टर कहते हैं, तुम क्या सोच रहे हो, टेन टेन लियान वैन नहीं है, अठारह साल पहले वो मुझे छोटी बच्ची के रूप में मिली थी, लेकिन वो धीरे धीरे लियान वैन की तरह दिखने लगी और अब वो बिल्कुल वैसे ही दिखती है। मुंबई कहते हैं, तो क्या ये उसका पुनर्जन्म हो सकता है? तभी मास्टर कहते हैं, ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि उन दोनों की आदतें बिल्कुल अलग है, वो लियान वैन तो बिल्कुल नहीं हो सकती। तभी टेंटन वहाँ आ जाती है और छुपकर बातें सुनने लगती है। तभी मास्टर कहते हैं, वैसे तुम्हारे माथे पर ये जिलान फूल की पंखुड़ी क्या कर रही है? मुंबई कहता है, जब से उसने मुझे श्राप दिया है तब से सौ सालों में कोई बदलाव नहीं हुआ, लेकिन ये तब खिलता है जब मैं टेंटन को देखता हूँ। तभी मास्टर कहते हैं, जब उसने तुम्हें श्राप दिया था तो कहा था कि जब तुम पांच बार प्यार में पड़ोगी तो तुम्हें एक बड़ी मुसीबत का सामना करना पड़ेगा और तुम जिसके भी प्यार में पड़ोगे ये फूल खिल उठेगा। तभी मास्टर को किसी की आवाज आती है, इसलिए वो बाहर देखने के लिए जाते हैं, लेकिन वहाँ पे कोई नहीं था। तभी मास्टर कहते हैं, तुमने सौ सालों से लियान वैन को नहीं देखा और अचानक से तुमने टेन टेन को देख लिया जो कि बिल्कुल उसी की तरह दिखती है, इसलिए तुम उसके प्यार में गिर गए। और वैसे मैं तुम्हें बता दूं, टेन टेन को लियान वैन मत समझना, वरना मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। तभी मुबी कहता है, जब मैंने डीमन वर्ल्ड में कदम रखा तो मेरा मन सच में परेशान हो गया था और मैंने डेमोनिक कल्टीवेटर्स के विरुद्ध युद्ध किया और इसने अभिशाप को जन्म दिया, इसीलिए ये खिलता है। तभी वो मास्टर को कुछ देता है। मास्टर कहते हैं, ये क्या है? मुंबई कहता है, सेक्ट छोड़ने के सौ साल बाद डीमन लॉर्ड से मुझे ये लोटस सीड मिल गया और मैंने सुना है हम ऐसे ही सात लोटस इकट्ठे करते हैं तो हम सात पत्तियों वाले लोटस को बुला सकते हैं। मास्टर कहते हैं, मेरे पास भी एक है, जब मुझे टेन टेन मिली थी तो, तो तब मुझे ये लोटस सीड भी मिला था। अब सिन मास्टर का दिखाया जाता है जो कि एक इनविजिबल रूम को खोलते हैं और उसके अंदर चले जाते हैं, जो कि टेन टेन भी छुपकर देख रही थी। वहीं दूसरी तरफ मास्टर एक बॉक्स खोलते हैं जिसमें एक लोटस सीड था और दूसरे सीड को उसके अंदर रख देते हैं।
तभी मुबे कहता है, मास्टर आप चिंता मत करें, मैं सारे के सारे लोटस सीड्स ढूंढ लूंगा। वहीं दूसरी तरफ टेन टेन अपने मन में कहती है, अगर मैं उससे पहले लोटस सीड्स ढूंढ लूँ तो मैं मुंबई को हरा सकती हूँ। वहीं मास्टर कहते हैं, मुझे पता था कि तुम मुझे निराश नहीं करोगे, और वो दोनों वहाँ से जाने लगते हैं। उसके जाते ही टेन टेन उस बॉक्स को खोलती है और उस लोटस सीड को छूती है, जिससे वो सो जाती है। और उसे एक फ्लैशबैक आता है जहाँ पर मोबाइल लियान वैन के हाथों पर धागा बांध रहा था और कहता है, अगर एक बार विवाह बंधन स्थापित हो जाता है तो तुम इससे पीछा नहीं छुड़ा सकती। तभी वो अचानक से जाग जाती है। तभी उसकी फ्रेंड वहाँ आती है और कहती है, तुम यहाँ क्या कर रही हो, क्या तुमने कोई सपना देखा है? टेन टेन कहती है, हाँ मैंने चुई चैन के बारे में सपना देखा। उसकी फ्रेंड कहती है, क्या तुमने कोई रोमांटिक सपना देखा? टेन टेन कहते है, तो सुनो, तुम्हें बिना मतलब की किताबें नहीं पढ़नी चाहिए, वरना मैं तुम्हारे कबूतर के पंख काट लूंगी। तभी उसकी फ्रेंड वहाँ से भागने लगती है और टेन टेन भी उसके पीछे भागने लगती है, जिसके चक्कर में वो उसके पीछे पीछे हवा में उड़ने लगती है। तभी उसकी फ्रेंड कहती है, टेन टेन तुम उड़ रही हो। ये सुनते ही वो नीचे की तरफ गिरने लगती है, लेकिन तभी वो अपने आप को संभालती है, लेकिन उसकी फ्रेंड उसके ऊपर गिर जाती है और फिर उससे माफी मांगने लगती है। तभी टेन टेन कहती है, आज दिन अच्छा है इसलिए मैं तुम्हें छोड़ती हूँ, और मुंबई की बुराई करने लगती है। तभी मुंबई उसके पीछे आता है। तभी टेन टेन पीछे देखती है। तभी मुंबई कहते हैं, अगर तुम्हें कुछ और नहीं कहना हो तो मेरे साथ एक जगह पर चलो। तभी टेन टेन कहते हैं, मैं नहीं चलूंगी। तभी मुंबई कहते हैं, ठीक है, और वहाँ से जाने लगता है। तभी उसके फ्रेंड कहते हैं, मुझे लगता है कि तुम्हें जाना चाहिए, सीनियर तुम्हारी कल्टीवेशन में मदद करेंगी। अब सिन मुंबई का दिखाया जाता है जो कि टेन टेन को एक जगह पर लेकर आया था, जहाँ पर उसे लियान वैन एक बार लेकर आई थी, जहाँ पर उसने कल्टीवेशन करके एक सीक्रेट बेस बनाया था। तभी मुंबई भी वही कल्टीवेशन करता है और टेन टेन को अपने साथ पानी में लेकर कूद जाता है। तभी टेन टेन कहती है, मुझे पता होना चाहिए था कि तुम मेरा मजाक उड़ाने के लिए मुझे यहाँ पर लेकर आए हो। मुंबई कहते हैं, मेरा वो मतलब नहीं था, लेकिन वो तो वहाँ से चली जाती है। सिन टेन टेन का दिखाया जाता है जो कि गुस्से में बैठी थी। तभी मुंबई उससे माफी मांगता है और कहते हैं, तुम बिल्कुल किसी की तरह दिखती हो, इसलिए मैं ये साबित करना चाहता था कि क्या वो पर्सन तुम ही हो या नहीं, लेकिन वो तुम नहीं हो। तभी वो उसके रूम के बाहर एक मोती रखता है और वहाँ से जाने लगता है और वो मोती भी साइड में चला जाता है। अब सिन टेन टेन की फ्रेंड का दिखाया जाता है जो कि उसके लिए नोट्स लेकर आई थी और कहती है, तुम पढ़ाई करो, मुझे सीनियर के लिए दलिया ले जाना है। टेन टेन कहती है, तो फिर वो मुझे ले जाने दो, क्योंकि मैं इस मौके का फायदा उठाकर उसे अच्छी तरीके से जानना चाहती हूँ। उसकी फ्रेंड कहती है, ठीक है। तभी टेन टेन अपने मन में कहती है, तुमने मुझसे झूठ बोला और धोखा दिया और अब तुम दलिया खाना चाहते हो। तभी एपिसोड खत्म हो जाता है। नेक्स्ट एपिसोड के लिए like, share, subscribe and thank you for watching full video.